प्रेस दे बेल आइकन ओन दी यूट्यूब आप और नेवर मिस अनादर अपडेट घर की ओर जा रहे थे इसी दोरान सड़क पर तेज गते से आ रही बुलेरो बच्चो को रूंदती हुई निकल गई जिसमें नो बच्चो की मौत हो गई और बीज से ज़्यादा घायल हो गई बुलेरो को जब्त कर लिया गया है और चालक की तलाश की जा रही है हासे के बाद बिहार सरकार ने मर्तक बच्चो के परीजनों को 4-4 लाख रूपे मौज़त देने का इलान किया है मौई इस्तानी विजाएक मुन्ना यादव ने बताय कि बुलेरो चालक नशे की हालत में था इसी वज़े से उसने गाड़ी से नियंतरन खो दिया पताया जा रहा है कि धरमपुरी विध्याले में चुट्टी के बाद बच्चे घर लोट रहे थे इसी दुरान तेज गती से आ रही बोलेरो इन बच्चों को कुछलती हुई चली गई जब तक कोई कुछ समझ पाता कई बच्चे इसकी चपेट में आ गए घटना के बाद इस्ताने लोगों में काफी आक्रोश है लोगों ने दो जगे सड़क पर जाम किया और हंगामा मचाया वहीं परशासन के तरफ से आश्वासन मिलने के बाद लोग शान्त हुए मुख्या मंतरी नितिश कुमार ने बच्चों की मोद पर गहरी सम्वेदना व्यक्त की है